नमस्कार दोस्तों, Electrical Work LearnEasy में आप सबका स्वागत है। Two Way Switch में हम Inverter का कनेक्शन और मेन मीटर का कनेक्शन किस तरह से हम कर सकते हैं, तो चलिए इसके बारे में वीडियो में जानते हैं। हम तीन नॉर्मल स्विच लेंगे, वन वे स्विच जिसमें हम तीन बल्ब को कनेक्शन करेंगे, और एक 2 Way Switch लेंगे जिसमें तीन टर्मिनल्स होते हैं और उसको हम एक मेन लाइन से कनेक्ट करेंगे और Inverter से भी कनेक्ट करेंगे ताकि मेन लाइन जाने पर हम Inverter से उसी तीन लाइट को ऑन कर सके। ओके, तो सबसे पहले मीटर में न्यूट्रल और फेस आता है, उसके बाद जो थर्ड पॉइंट से न्यूट्रल निकलता है मीटर से उसको हम बल्ब से कनेक्ट करेंगे क्योंकि बल्ब को न्यूट्रल चाहिए होता है। और उसके बाद जो बल्ब का दूसरा सिरा होता है वहाँ से एक वायर लेंगे, तो हर एक वन वे स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे इस तरह से। ओके, अब एक छोटा सा वायर लेंगे और जो वन वे स्विच के नीचे वाला टर्मिनल है तीनों टर्मिनल में वायर कनेक्ट करके 2 Way Switch के जो मिडल वाला टर्मिनल है, बीच वाला टर्मिनल, उससे जोड़ देंगे इस तरह से। ओके, छोटा सा वायर का टुकड़ा लेके। ओके, उसके बाद मीटर से जो मेन लाइन निकलता है जिसमें करंट होता है वो वायर लेके हम 2 Way Switch के या तो ऊपर वाले पॉइंट में जोड़ सकते हैं या सबसे नीचे वाले पॉइंट में हम जोड़ सकते हैं। ओके, तो मैं यहाँ पे सबसे नीचे वाले टर्मिनल पे वायर कनेक्ट कर रहा हूँ इस तरह से। ओके, उसके बाद Inverter के आउटपुट टर्मिनल से जो वायर निकलता है उसको हम 2 Way Switch के ऊपर वाले टर्मिनल से कनेक्ट कर देंगे इस तरह से दोस्तों। ओके, तो इस तरह से आप अपना वायरिंग पूरी तरह से कंप्लीट कर सकते हैं। जब आप 2 Way Switch को नीचे की ओर प्रेस करेंगे तो मेन लाइन से आपका तीनों लाइट चालू हो जाएगा, और जब मेन लाइन चला जाता है उसके बाद जब आप 2 Way Switch के ऊपर की ओर प्रेस करेंगे तो आपका Inverter से लाइन चालू हो जाता है। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो please don't forget to subscribe my YouTube channel. Thank you very much दोस्तों, आप सबका दिन बहुत ही शुभ रहे, बहुत ही अच्छा रहे।